जोहार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jharkhand defence job पे। जी हाँ फ्रेंड, आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रही है नियोजन नीति को लेकर। तो बहुत सारे अभ्यर्थी लगातार मैसेज कर रहे हैं कि सर शिक्षक नियुक्ति जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही थी उनका क्या कुछ हुआ। तो गाइज वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं आज को क्या कुछ हुआ। और ऐसे भी राज्य के बहुत सारे अभ्यर्थी इन्हीं का इंतजार कर रहे हैं, चाहे राज्य में नई भर्ती हो या स्थान नीति हो, सभी तय करेंगे इसी नियोजन नीति अपडेट पे। तो चलिए गाइज पूरी जानकारी दूंगा, आप सभी वीडियो पे अंत तक बने रहे। इससे पहले चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। आगे की जो भी वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन आएगी, लेटेस्ट जॉब की अपडेट सबसे पहले इस चैनल से देखने को मिलेगी। साथ ही इस वीडियो में बताएंगे दोस्तों अगली सुनवाई कब होगी। तो चलिए सुप्रीम कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर तो जाने से पहले वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देंगे। तो फ्रेंड आप सभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ चुके हैं। तो दोस्तों जैसा नियोजन नीति का जो अपडेट है गाइस, तारीख पे तारीख, दिनांक पे दिनांक बढ़ता ही जा रहा है। जैसा कि सात अप्रैल को होनी थी सुनवाई, नहीं हुई। आठ अप्रैल को सुनवाई होने वाली थी, नहीं हुई। जी हाँ फ्रेंड, मैं बता दूं आज को भी सुनवाई नहीं हुई। तो बहुत सारे अभ्यर्थी परेशान है, हताश है, चाहे शिक्षक नियुक्ति हो या PANCHAYAT SACHIV अभ्यर्थी हो, तो बहुत ही हो तो हताश है। और राज्य में कोई भी नई भर्ती भी नहीं आ रही है सिर्फ नियोजन नीति को लेकर। जब तक ये मामला पूरी तरह क्लियर नहीं हो जाती फ्रेंड, ना कोई भर्ती होगी जेएसएससी के द्वारा, ना ही कोई रिजल्ट पब्लिश हो रही है, ना किन्हीं को ज्वाइनिंग पत्र दिया जा रहा है और ना ही राज्य में कोई एग्जाम लिया जा रहा है। तो फ्रेंड आज सुनवाई होने वाली थी साढ़े ग्यारह बजे कोर्ट नंबर थ्री में। तो फ्रेंड जो सात तारीख का जो रवैया था फ्रेंड, आज को भी वही रवैया हुआ और नेक्स्ट तिथि भी जारी कर दी गई है। तो फ्रेंड आज भी कोर्ट में सुनवाई नहीं हो सकी, आप सभी के लिए यही एक सूचना है। लेकिन इनकी जो नेक्स्ट डेट है फ्रेंड बहुत ही जल्द है। तो चलिए मैं बता रहा हूँ कब है। तो गाइस जैसा कि पता होगा, जो रिट जो दायर की है Satyajit Kumar versus the state of Jharkhand और SONI KUMARI, सत्यजीत कुमार और भी एक केस है, तीनों को मर्ज कर दिए गए हैं। लेकिन इनकी सुनवाई कल भी नहीं हो पाई और आज भी नहीं हो पाई। लेकिन फ्रेंड इनकी जो अगली जो सुनवाई है वह लगभग जारी कर दी गई है, ठीक है, उनके वेबसाइट पे। मैं बता दूं इसी माह, जी हाँ फ्रेंड, इसी माह यानी अप्रैल में तेरह अप्रैल को होने वाली है, ठीक है, तेरह अप्रैल को सुनवाई होने वाली है। तो गाइस तारीख पे तारीख, दिनांक पे दिनांक खींचे जा रहा है, लेकिन छात्र जो है फ्रेंड हताश है, किन्हीं को वो नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है। तो गाइस मैं यही बता सकता हूँ, जो अगली जो सुनवाई है तेरह अप्रैल को है। तो फ्रेंड फाइनली आप सभी के लिए यही अपडेट थी। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और दोस्तों पे शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय झारखंड।